Hello everyone, welcome to Edu Arena. दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि प्रोजेक्ट डॉल्फिन क्या है और इसे क्यों चलाया जाएगा, और बात करेंगे कि नेशनल गंगा काउंसिल क्या है और डॉल्फिन को बचाने के लिए कौन कौन से कदम उठाए गए हैं। सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना करें। तो देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इंडिपेंडेंस डे स्पीच में अनाउंस किया गया था कि सरकार प्रोजेक्ट डॉल्फिन पर काम कर रही है और इसको चलाया जाएगा। अब बेसिकली इसका एम क्या होगा, saving both river and marine dolphins. देखिए, जो डॉल्फिन है वो रिवर में ही पाई जाती है और मरीन समुद्र के अंदर भी पाई जाती है। तो दोनों तरह की डॉल्फिन को बचाने के लिए इस प्रोजेक्ट पर काम किया जाएगा। और डॉल्फिन की बात करें तो यह हमारा नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है। देखिए, अब हम बात करते हैं what is the gangetic dolphin. अब देखिए, जो ये प्रोजेक्ट डॉल्फिन है इसका मुख्य फोकस ही जो है गंगेटिक डॉल्फिन को बचाने पर है। ठीक है, तो हम जान लेते हैं कि गंगेटिक डॉल्फिन है क्या। तो गंगा डॉल्फिन है जो गंगेटिक डॉल्फिन, इसका साइंटिफिक नाम है प्लेटानिस्टा गंगेटिका। ठीक है, is one of the 5 species of river dolphin found around the world. जितने भी river dolphin around the world पाई जाती हैं उनमें से एक है गंगेटिक डॉल्फिन, और यह मुख्य तौर पर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पाई जाती है, भारतीय उपमहाद्वीप में। और वहाँ पर भी पर्टिकुलरली गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना रिवर सिस्टम है जो उसके अंदर आपको देखने को मिलेंगी, और Karnaphuli and Sangu river system जो बांग्लादेश में देखने को मिलता है वहाँ पर मिलेंगी। ठीक है, तो गंगेटिक डॉल्फिन आपको इस एरिया में देखने को मिलती हैं। और भारत के अंदर अगर बात करें इसके पॉपुलेशन की तो यहाँ 2500 से 3000 के आसपास संख्या आंकी गई है, कोई एग्जैक्ट नंबर मौजूद नहीं है। देखिए, अब हम देख लेते हैं मैप के थ्रू आखिर कहाँ गंगेटिक डॉल्फिन पाई जाती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ से जो है आपकी गंगा रिवर आ रही है, यहाँ से आपका ब्रह्मपुत्र रिवर, ठीक है, और यहाँ आपको बांग्लादेश में मिलेगा मेघना रिवर। तो ये जो सिस्टम है पूरा यहाँ पर आपको देखने को मिलती है गंगेटिक डॉल्फिन। देखिए, अब अगर गंगेटिक डॉल्फिन के कुछ फीचर्स की बात करें तो एक प्लान लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा जिसकी अवधि 2010 से 2020 के बीच थी गंगेटिक डॉल्फिन को बचाने के लिए। तो इसमें कुछ उसके फीचर्स की बात की गई थी जिसमें बताया गया था कि मेल डॉल्फिन है जो उसकी लंबाई 2 से 2.2 मीटर्स तक पाई जाती है गंगा के अंदर, और फीमेल्स डॉल्फिन की लंबाई थोड़ी सी ज़्यादा 2.4 से 2.6 मीटर तक। एडल्ट जो डॉल्फिन है उनका वेट 70 kg से 90 kg के बीच बताया गया, और ब्रीडिंग सीजन यानी प्रजनन जो सीजन होगा वो जनवरी से जून के बीच पाया जाता है। ठीक है, तो ये थे कुछ इसके फीचर्स। अब देखिए, अब हम बात करते हैं पर्टिकुलर प्रोजेक्ट डॉल्फिन के बारे में। तो ये जो डॉल्फिन है प्रोजेक्ट डॉल्फिन, इसको प्रोजेक्ट टाइगर जो 1973 में बंगाल टाइगर्स को बचाने के लिए लॉन्च किया गया था उसी की तर्ज पर चलाया जाएगा और उसी तरीके की प्रोटेक्शन इसको दी जाएगी। हम आगे बात करेंगे किस तरीके की प्रोटेक्शन होगी, कौन कौन से उसके फीचर्स होते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है इसको दिसंबर लास्ट ईयर यानी दिसंबर 2019 में ही नेशनल गंगा काउंसिल के द्वारा अप्रूव कर दिया गया था। अब हम बात करेंगे आगे नेशनल गंगा काउंसिल क्या है। तो नेशनल गंगा काउंसिल की बात करें तो यह जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ प्रिवेंटिंग पॉल्यूशन, ठीक है, rejuvenating the Ganga river basin. तो यह पूरा गंगा रिवर सिस्टम की को पॉल्यूशन से बचाने के लिए और उसकी पुनरुद्धार के लिए सारी जिम्मेदारी नेशनल गंगा काउंसिल की होती है और इसको हेड किया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। इसमें बहुत सारी मिनिस्ट्रीज भी शामिल होती हैं नेशनल गंगा काउंसिल के अंदर और कंसर्न स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर्स भी होंगे। जैसे कि गंगा बहती है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में, ठीक है, तो यहाँ के मुख्यमंत्री भी नेशनल गंगा काउंसिल का भाग होते हैं। नेशनल गंगा काउंसिल के अलावा एक और मिशन चलाया जा रहा है, national mission for clean Ganga. इसको चलाया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति, जल शक्ति मंत्रालय के अंतर्गत ये मिशन चलाया जा रहा है और इस मिशन के अंदर जो है नमामि गंगे प्रोजेक्ट भी चल रहा है। अब देखिए जो पर्टिकुलर project dolphin है यह जो चलाया जाएगा ministry of environment, forest and climate change, इस बात को ध्यान रखिएगा। और हमारे जो मंत्री हैं इस समय वो हैं प्रकाश जावड़ेकर जी। देखिए अब अगर बात करें कि why it is important to save dolphins, जो प्रोजेक्ट डॉल्फिन चलाया जाएगा आखिर क्यों चलाया जाएगा, क्या importance है इसकी, डॉल्फिन को बचाना आखिर क्यों जरूरी है। तो देखिए एक्वेटिक लाइफ, जो जलीय जीवन है वो हमें इंडिकेट करता है हमारे रिवर्स के इकोसिस्टम को। अगर एक्वेटिक लाइफ बनी हुई है इसका मतलब हमारा river ecosystem काफ़ी अच्छा है, पानी एसिडिक नहीं है, पॉल्यूशन नहीं है। अगर एक्वेटिक लाइफ खत्म हो रही है इसका मतलब रिवर्स में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है, या तो पॉल्यूशन ज़्यादा है, एसिडिक है पानी, यानी कि काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स की वजह से एक्वेटिक लाइफ खत्म हो सकती है। तो एक्वेटिक लाइफ जो है इंडिकेटर होता है रिवर्स के इकोसिस्टम के लिए। और अगर गंगा की डॉल्फिन की बात करें तो सबसे बड़ा जो जलीय जंतु पाया जाता है गंगा के अंदर वो होता है डॉल्फिन। यह जो है फूड चेन में सबसे बड़ा एक भागीदार होता है। देखिए अब अगर मैप के थ्रू देखने की कोशिश करें कि गंगा डॉल्फिन कहाँ से कहाँ पाई जाती है, तो यहाँ आप देखेंगे पूरा जो यहाँ से गंगा निकल रही है उत्तर प्रदेश होते हुए वेस्ट बंगाल होते हुए यहाँ जो बंगाल की खाड़ी में, ठीक है, और यहाँ आपको मेघना मिलेगी बांग्लादेश में, यहाँ से आ रही है आपकी ब्रह्मपुत्र। तो ये जो पूरा सिस्टम है यहाँ आपको डॉल्फिन देखने को मिलती है। अगर ग्लोबली विश्व स्तर पर बात करें तो for instance Rhine action plan. अब देखिए जो राइन नदी है वो मिलेगी आपको यूरोप के अंदर, Switzerland, France, Germany, Luxembourg and Netherlands, इन देशों के द्वारा एक प्लान चलाया गया था राइन एक्शन प्लान 1987 में। इसका मकसद था protection of Rhine river, Rhine river की प्रोटेक्शन के लिए। जिस तरीके से हमारे यहाँ गंगा नदी प्रदूषित है उसी तरीके से उस समय Rhine river भी वहाँ पर प्रदूषित थी, उसको बचाने के लिए यह प्लान चलाया गया था।
तो देखिए जब प्लान चलाया गया, बड़ा सक्सेसफुल प्लान हुआ। यहाँ पर जो brought back the salmon, salmon का मतलब है जलीय जंतु, मछली वगैरह जो है, प्लान जब सक्सेसफुली इंप्लीमेंट हुआ तो ये जो है वापस आ गए Rhine river के अंदर। तो यहाँ पे क्या हुआ, improvement in the quality of river water, river water के क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट देखने को मिला और काफ़ी सारे जलीय जीव जंतु वापस नदी में लौट आए। ठीक है, तो इस तरीके के प्लान जो है विश्व स्तर पर चलाए भी गए हैं और काफ़ी सक्सेसफुल भी हुए हैं। देखिए भारत के अंदर भी काफ़ी शुरुआत से ही इस तरीके के प्लान लॉन्च किए गए थे। मिड 1980s यानी 1975 के आसपास से जो एफर्ट्स स्टार्ट कर दिए गए थे डॉल्फिन्स को बचाने के लिए, लेकिन हमें ज़्यादा सक्सेस नहीं मिली है। Numbers have not risen as a result, काफ़ी ज़्यादा। अभी देखिए तो 2500 से 3000 के आसपास, वो भी एक रफ आंकड़ा है, कोई एग्जैक्ट आंकड़ा नहीं है। इसलिए अभी भी IUCN, International Union for Conservation of Nature, जो IUCN की जो लिस्ट होती है इंडेंजर्ड या वल्नरेबल लिस्ट वगैरह जो है, उसमें जो है इंडेंजर्ड कैटेगरी में अभी भी गंगा डॉल्फिन बनी हुई है। ठीक है, तो इसका मेन रीज़न यही है कि हमारा जो प्लान है सक्सेसफुल नहीं हुए हैं अभी तक, इस वजह से इनको बचाने की कोशिश अभी भी लगातार जारी है। देखिए अब अगर बात करें कि हमारे देश के अंदर जो है पहला प्रयास कब शुरू हुआ, तो 1972 में जो Indian wild life protection act आया था वहाँ पर इसकी शुरुआत होती है। गंगा एक्शन प्लान सबसे पहले लॉन्च हुआ 1985 में। इसके बाद 1986 के अंदर हमने इसको, इसके जो एक्ट था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, इसके फर्स्ट शेड्यूल में इसको डाल दिया गंगा डॉल्फिन को। अगर फर्स्ट शेड्यूल की बात करें तो यहाँ पर फर्स्ट शेड्यूल में जो जंतु डाल दिया जाता है उसको एक बढ़िया लेवल की प्रोटेक्शन दी जाती है। यहाँ पर हंटिंग जो है दंडात्मक होता है, यहाँ पर कार्रवाई हो सकती है, जुर्माना लगाया जा सकता है अगर आप हंटिंग करते हुए पाए गए, ट्रेड करते हुए पाए गए या इस तरह की किसी भी गतिविधि में लिप्त पाए जाते हैं तो आप पर कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके की प्रोटेक्शन इसको मिलती है। और इसी तरीके की प्रोटेक्शन बंगाल टाइगर के लिए जब 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर चलाया गया था, उसी तरीके की प्रोटेक्शन उसको भी दी गई थी। ठीक है, अब इसके अलावा विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन सेंचुरी बिहार में स्थापित की गई थी अंडर this act. इसके अलावा देखिए कंजर्वेशन प्लान, जैसे पहली बात कर चुके 2010 से 2020 के बीच चलाया जा रहा है। बेसिकली इसमें देखा जाएगा कि identify threats to Gangetic dolphins, जो गंगा की डॉल्फिन है उनके लिए कौन कौन से थ्रेट्स हैं, रिवर ट्रैफिक के बारे में इसमें जांचा जाएगा, इरिगेशन कैनाल्स, कहीं इरिगेशन कैनाल्स इसके लिए थ्रेट्स तो नहीं है, इन सारी चीज़ों को यहाँ पर जो एग्जामिन किया जाएगा और इसके बाद जो है स्ट्रैटेजी तैयार की जाएगी। देखिए इसके अलावा एक और जो है कदम उठाया गया था कि गंगा डॉल्फिन को हमने नेशनल एक्वेटिक एनिमल घोषित किया था 2009 में। अब देखिए इसको घोषित करने का अर्थ है कि अगर घोषित कर दिया तो एक साइकोलॉजिकल माइंडसेट बनता है कि नहीं इसका जो है हम इस तरीके से इसको नुकसान ना पहुंचाएं, तो इसलिए जो है नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी घोषित किया गया था। और इसीलिए जो है national mission for clean Ganga है, ठीक है, हर साल 5 अक्टूबर को national Ganga river dolphin day भी सेलिब्रेट करता है। तो ये सारी जानकारी थी प्रोजेक्ट डॉल्फिन के बारे में, गंगेटिक डॉल्फिन के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.